नमस्कार, राधे राधे। मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जो W नाम वाले जातक होते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं कि W नाम वालों के जीवन में 2023 से 2038 तक का समय कैसा रहेगा, इस अवधि में आपके जीवन में क्या-क्या होने वाला है। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। इस वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले समय का एक अनोखा टोटका है, तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है, ताकि आने वाले वर्षों में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं हो। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं आपके दाम्पत्य जीवन के बारे में। दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा हुआ रहने वाला है। इस अवधि में अगर अपने दाम्पत्य जीवन के मामलों में आप कोई लापरवाही कर जाते हैं, अपने जीवन साथी के साथ में अगर आप कोई भी छल कपट कर जाते हैं, तो आपको आपके निजी संबंध में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना है। दोस्तों, अगर अपने जीवन साथी से आप कोई वादा करते हैं, उनके साथ में अगर आप कोई वादा करते हैं तो अपने वादे को आपको निभाना होगा, क्योंकि अगर उनके साथ में आप छल कपट करते हैं, झूठ बोलते हैं, उनको धोखा देते हैं, तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा और ऐसे वक्त में आपका समय, आपका भाग्य भी आपका साथ नहीं देगा। आप में से जो भी लोग अब तक कुंवारे हैं और आने वाले वर्षों में अगर आप शादी करना चाहते हैं, दाम्पत्य जीवन में जाना चाहते हैं, तो दाम्पत्य जीवन में जाने के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। इसके बाद बात करते हैं आपके संतान के बारे में। मित्रों, संतान के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा शानदार होगा। आने वाले वर्षों में आपके संतान जो भी काम करते हों, चाहे वो पढ़ाई लिखाई हो, नौकरी हो या कोई व्यवसाय हो, तो उस क्षेत्र में उनकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी। उनका समय, उनका भाग्य उनका साथ अवश्य देगा और उनको सफलता की प्राप्ति अवश्य मिलेगी। मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से भी आपका समय बेहद शानदार होगा। आने वाले समय से पहले अगर आपके पारिवारिक जीवन में कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, तो आपको चिंता नहीं करना है। उस परेशानी को आपको समाप्त करना होगा, क्योंकि इस काम को करने में आपके घर के सभी लोग और आपका समय, आपका भाग्य भी आपका साथ अवश्य देगा। परंतु कभी-कभी आपके परिवार में पैतृक संपत्ति के कारण तनाव शुरू हो जाएगा। इस संपत्ति के कारण घर के लोग आपस में बहुत उलझ जाएंगे और ऐसे हालात में आपका पारिवारिक जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा। लेकिन इसके अलावा आपके घर का जो माहौल होगा वो बहुत धार्मिक होगा। आपके घर परिवार में धर्म कर्म का कार्य होगा, कोई मांगलिक कार्य होगा।
और उस काम को करने में आपके घर के सभी लोग एकजुट होकर एक साथ मिलकर उस काम को संपन्न करेंगे और इस काम को करते वक्त आपके परिवार का माहौल, परिवार का वातावरण बहुत ज़्यादा सकारात्मक होगा। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं आपके धन संपत्ति के बारे में, आपके आर्थिक जीवन के बारे में। तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए सामान्य रहेगा। आने वाले वर्षों में आपको आपके आर्थिक जीवन के मामलों में उतार चढ़ाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आपका जो फिजूल खर्ची हो तो अपने फिजूल खर्ची पर आपको कंट्रोल करना होगा। किसी भी इंसान के साथ में अगर पैसों का आपको लेन देन करना हो तो लेन देन करने से पहले उस व्यक्ति के बारे में आपको सारी बातों को पता करना चाहिए। पैसों का लेन देन करने से आपको कोई परेशानी तो नहीं होगी, कोई समस्या भी होगी, इन बातों पर आपको विचार करना होगा और विचार करने के बाद ही आप कोई भी फैसला करें और फैसला करने में आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। दोस्तों, आप में से जो भी लोग आने वाले वर्षों में लंबे समय के लिए पैसों को लगाना चाहते हैं, लंबे समय के लिए पैसों को इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो इन्वेस्टमेंट के दृष्टिकोण से भी आपका समय बहुत शानदार होगा। अगर आप सोच विचार करने के बाद पैसे लगाते हैं तो आपको मुनाफा बहुत ज़्यादा होगा। दोस्तों, अभी आपने सुना आपके आने वाले वर्षों के राशिफल के बारे में। अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। तो उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। आने वाले वर्षों में प्रत्येक दिन आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए और अपने पूजा पाठ से हनुमान जी को, बजरंग बली को आपको खुश करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी और आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा शानदार हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नई वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।